Welcome back to our channel ship and cruise life. तो आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा आप अपने S T C W courses certificate कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने अपना एग्जिट एग्ज़ाम दे दिया है, आपने ऑनलाइन DG Shipping की ई लर्निंग कंप्लीट कर ली है, उसके बाद आपने एग्जिट एग्ज़ाम भी दे दिया है, जो भी आपको कोर्स करना था STCW का, उसके बाद आपने इसके जो सर्टिफिकेट्स हैं वो डाउनलोड कैसे करने हैं। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे स्क्रीन में यहाँ पे DG Shipping की साइट ओपन हुई है। तो सबने सबसे पहले आपने क्या करना है, गूगल क्रोम पे जाके DG Shipping की साइट ओपन कर लेनी है। जैसे आपकी ये DG Shipping की साइट ओपन हो जाएगी तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे आपके लेफ्ट साइड पे, यहाँ पे आपको, यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे आपको मेन्यू करके दिख रहा होगा। मेन्यू में आप देखेंगे तो यहाँ से नीचे आप देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा इंडोस एंड COP checker, ठीक है, इंडोस एंड C O C O P checker, इसमें आपने क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ से आपने सेलेक्ट करना है। आप जैसे सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे आपने यहाँ से ये सब चूज़ कर लेने हैं। तो यहाँ पे देखिए S T C S T C W courses करके आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे इसको आपने क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपने डालना है अपना इंडोस नंबर, और यहाँ पे अपना इंडोस नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपने डाल लेना है अपना डेट ऑफ बर्थ। चलो डेट ऑफ बर्थ यहाँ से डाल लेते हैं। जैसे ही देखेंगे आप यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपने जो यहाँ पे सर्च का बटन दिख रहा है, ये नीचे वाला certificate नंबर ये छोड़ देना है, और यहाँ पे सर्च का जो आपको बटन दिख रहा होगा यहाँ पे आपने सर्च करना है। तो जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका certificate आ जाएगा, ठीक है ना। जैसे कोर्स नेम, आपका certificate का कोर्स नेम आ जाएगा और आपके इंस्टीट्यूट का नेम आ जाएगा, आपने कौन से इंस्टीट्यूट से किया था और कितनी, मतलब सब आपका यहाँ पे डिटेल आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर आपको बैक जाना है, यहाँ से बैक जाना है, बट आपको दिखाऊंगा डाउनलोड कैसे करना है। यहाँ पे देखेंगे आप डिजिटल certificate व्यू का ऑप्शन आएगा आपको यहाँ पे एक, आपके राइट साइड पर आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका certificate कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। जब आपका certificate ऐसे ओपन हो जाएगा आपके सामने तो आपको ऊपर यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। ऊपर देख रहे हैं आप यहाँ पे डाउनलोड्स, सबसे ऊपर यहाँ पे देखिए आप डाउनलोड का एक ऑप्शन आएगा आपके राइट साइड पे ऊपर, जहाँ पे आपको कर्सर दिख रहा होगा अभी, यहाँ से आपने डाउनलोड कर लेना है। यहाँ से फाइल नेम जो भी है X Y Z file name डाल के इसको सेव कर लेना है। इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो like share comment and subscribe जरूर करें। And thanks for watching. See you in next video.